हेलो साथियों, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ मॉडल क्वेश्चन पेपर 2024-25 class 10th, सब्जेक्ट आपका रहेगा इंग्लिश। क्वेश्चन पेपर हमारा टेंथ क्लास में जो आता है वो आता है पिचहत्तर नंबर का। तो आइए प्यारे बच्चों, हम इस मॉडल पेपर का पूरा सॉल्यूशन करेंगे और इस सॉल्यूशन के साथ ही मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आपको यदि अच्छे मार्क्स लेकर आना है तो हमारे द्वारा आपको सभी सब्जेक्ट के मॉडल पेपर प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और आपको नहीं पता है तो हमने प्लेलिस्ट भी बना दी है, उस प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर अच्छे मार्क्स प्राप्त करना है, अच्छी अपनी तैयारी करना है, दमदार तैयारी करना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए इस मॉडल पेपर का पूरा सॉल्यूशन दिया जाएगा। इस पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। सेक्शन ए में आपको पैसेज मिलेंगे, उसके, उस पैसेज को पढ़ने के बाद नीचे जो क्वेश्चन दिए गए हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे। इस पैसेज को पढ़कर उनके आंसर आपको देने रहेंगे। चलिए तो स्टूडेंट्स बिना देर के हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि समय बहुत कम है हमारे पास और आप लोगों के पास भी बहुत कम है, क्योंकि आपको तैयारी भी अपनी बेस्ट करना है। स्टूडेंट्स मैं बता देता हूँ, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, और अपने सभी दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। ये आपका एक पैसेज है, इसको तो आप पढ़ ही लेंगे। Today perhaps your only association with the word polio. तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि the narrator of the passage is a patient of, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा पोलियो। पोलियो आपका करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा। और to say something about the future is to, तो इसमें आपका आंसर होगा प्रेडिक्ट, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है the narrator was the seventh child in a family that had, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा एट चिल्ड्रन। एट चिल्ड्रन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे यदि हम बात करें चौथे वाले की कि polio the dreaded disease mainly affect the, तो यहाँ पर ब्रेन एंड स्पिनल कॉर्ड आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। Brain and spinal cord correct answer आप लगाएंगे इस पैसेज को पढ़ने के बाद। और what made the narrator look like a foreigner, तो इसमें आपका जो आंसर होगा, सही उत्तर जो होगा वो होगा स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर पाँचवें का ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा, he was fair and brown haired. आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर दूसरा जो है इसमें भी एक आपको पैसेज दिया गया है कि there are three main groups of oils, animal, vegetable and mineral great quantities. तो यहाँ पर ये पैसेज आपको ध्यान रखना है और अगर ये पैसेज आपको पेपर में देखने को मिलता है तो इसके आंसर आपको यही मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर आप, अ, the main source of animal oil is, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा क्वेश्चन नंबर आप पहले का जो आंसर लगाएँगे वेल आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। उसके बाद में vegetable oil is mainly used for, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर कुकिंग हो जाएगा। अ, यहाँ पर अगला क्वेश्चन तीसरा है कि the office yields nourishing oil, तो यहाँ पर स्टोमच आपका राइट आंसर होगा। और the thick protective covering of fat on whale is called a, तो यहाँ पर आपका ब्लूबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जिसके बाद में अगले क्वेश्चन को यदि हम देखें कि write the noun form of the word protect is, तो यहाँ पर आपका प्रोटेक्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर आप सेक्शन बी में देखेंगे तो यहाँ पर आपको नोट्स बनाने हैं और इसका टाइटल आपको देना है, ठीक है। तो आसान होता है नोट्स बनाना, यहाँ पर मेन जो पॉइंट है उनको आपको नोट्स के रूप में लिखना है, तो ये आसान, आसानी से इसको आप कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर चौथा वाला, यहाँ पर you are Purvi studying in Saraswati Shishu Mandir Bankhedi Madhya Pradesh, write an application to your principal for use fee concession. Fees माफ़ करने हेतु आपको क्या करना है, एक, अ, एप्लीकेशन लिखना है अपने स्कूल के प्रिंसिपल को, स्कूल का नाम ये है, यही आपको डालना है। तो इस प्रकार आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँचवें में आपको क्या करना है, एक निबंध लिखना है। टॉपिक आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज, ये वाला निबंध आज याद कर ही लीजिए, और इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश और ऑनलाइन एजुकेशन कोविड नाइन्टीन, इनमें से यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये दोनों, इनको इनमें से एक आप याद अच्छे से कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर छः में आपको क्या करना है, अ, पिचहत्तर शब्दों में एक पिक्चर आपको बनाना है। Describe how we can keep our self fit and healthy, इसके इस टॉपिक के ऊपर आपको क्या करना है, एक पॉइंट लिखना है, ठीक है। कुछ पॉइंट आपको पचहत्तर शब्दों के आसपास लिखना है। सेक्शन सी में ग्रामर हमें करना है, ठीक है, जिसके बाद में do direct रहेंगे।
यहाँ पर आप देखेंगे अपने करेक्ट आंसरों को। Ram is sitting Radha and Sapna, तो यहाँ पर बिटवीन आपका हो जाएगा। और moon walk slowly and silently, तो इसमें द आपका हो जाएगा। और मंडे कम्स संडे, तो यहाँ पर आपका आफ्टर हो जाएगा। We obey our teachers ought to should must, तो इसमें आउट टू हो जाएगा। The books is the table, यहाँ पर ऑन हो जाएगा। और I have read many books. चलिए अब यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 8 में do as direct देखेंगे। तो she speaks the truth change into negative, और he has taken tea change into interrogative, और they are selling their house change into present perfect. बाकी भी देख सकते हैं। चलो तो इसका बता देता हूँ मैं आपको आंसर। ये राइट आंसर है do as direct के पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक है, ये आपके do as direct correct answer हो जाएँगे। आगे देख सकते हैं हम सेक्शन डी। सेक्शन डी में आपको टेक्स्ट बुक के लिखना है कि who read the letter sent by Lencho. तो यहाँ पर आपको लेंचो ने जो लेटर भेजा था वो किसको भेजा था? The God. The God आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्नों को, सभी प्रश्नों के उत्तर हम देखेंगे। सॉरी, यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा the postman. The postman आप राइट आंसर यहाँ पर लगाएँगे। अगला question, who is the poet of the poem dust of snow? तो इसमें रॉबर्ट फ्रॉस्ट आपका राइट आंसर होगा। Who has written written the poem fire and ice? तो ये भी रॉबर्ट फ्रॉस्ट आपका राइट आंसर होगा। According to Mandela what come naturally to heart? तो इसमें आपका लव आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे यदि हम बात करें तो ये भी एक स्टार्ट है, इसको पढ़ना है, नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर देना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पहला है the author travelled, तो यहाँ पर इराक हो जाएगा। और when did the author travel, तो यहाँ पर इन 1956 हो जाएगा। और the author wanted to keep an other instead of, तो यहाँ पर डॉग आपका आंसर होगा। नीचे बी में देखेंगे, इसमें भी ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन आंसर आपको मिल जाएँगे। बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि अगर ये स्टार्ट आता है पेपर में तो इसके करेक्ट आंसर ऑप्शन यही आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। He hears the last voice at night, ध्यान रखिएगा। From which poem the above lines have been taken, तो इसमें a tiger in the zoo आपका राइट आंसर हो जाएगा। What does he stare at, तो इसमें आपका स्टार्स आपका राइट आंसर होगा। और which of the following is opposite of the word brilliant, तो इंटेलिजेंट आपका, सॉरी माफ़ कीजिएगा, डल आपका अपोजिट वर्ड बताना है, डल आपका करेक्ट आंसर होगा।
तो यहाँ पर अब आपके चैप्टर के सभी क्वेश्चन हैं, ग्यारह में, बारह में और तेरह में। ये आपके क्वेश्चन हैं जो आपकी किताब के हैं, इनको भी अच्छे से लगा लीजिए। तीन नंबर के क्वेश्चन हैं, दो दो नंबर के क्वेश्चन हैं। अगर आपको अच्छे मार्क्स लाना है तो अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए, बेस्ट तैयारी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको अन्य सब्जेक्ट के वीडियो भी मिल सके। अपने सभी दोस्तों को भी शेयर करिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।